हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो मैं Santosh Kumar smart mobile solution से। तो काफी लोगों का काफी सारा जिक्र रहता है मदरबोर्ड के सर्किट्स के रिगार्डिंग। बहुत लोगों का अलग अलग कमेंट्स रहता है आपके मदरबोर्ड के सर्किट्स के रिगार्डिंग। तो हम सर्किट्स को तो एक बार में एक्सप्लेन नहीं कर सकते, बट हमने क्या सोचा कि एक एक पार्ट लेकर के मैं आपके लिए आऊं। एक एक पार्ट का मतलब होता है कि एक एक सेक्शन को हम लेकर के आपके सामने आए और उसको एक्सप्लेन करें, और उसको एक्सप्लेन करने से आपको उस सर्किट के बारे में जो नहीं पता होगा उसके बारे में भी आप सीख पाएंगे। तो आज हम बात करते हैं, आज का जो हमारा टॉपिक है उसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं सी पी यू के सप्लाई के लिए, जिसका नाम होता है bucksection. ठीक है, ये जो bucksection है आपके सामने ही होता है, आप शायद उसको जानते भी है, लेकिन इसके वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में आपको अच्छे से पता नहीं रहता है। तो आज हम बात करेंगे कि ये bucksection का वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है और ये कैसे काम करता है और ये बनता कैसे है। ठीक है, तो बने रहिए हमारे इस चैनल पे इस वीडियो के साथ, स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि ये आपके नॉलेज के रिगार्डिंग ये वीडियो है। जितनी अच्छी आप इसमें एक्सप्लेनिंग समझेंगे उतना बेहतर आप डायग्नोज कर पाएंगे अपने फोन को। तो चलिए चलते हैं। अभी हमारे आप टीवी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये हमारा क्या है, P M I eight nine five two, जिसको कि हम लोग कहते हैं पावर मैनेजमेंट इंटरफेस, और इसका दूसरा नाम होता है D C to D C. सुना ही होगा, बहुत ही प्रचलित नेम है, ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार ले रहा हूं ये चीज, डी सी टू डी सी। आखिर ये डीसी टू डीसी होता क्या है? तो D C to D C that means battery का सप्लाई लेना और सेम सप्लाई आउटपुट कर देना। जब हमारा डीसी टू डीसी ही नहीं बनेगा तो बक बनने की कोई बात ही नहीं है, कोई संभावना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं बनेगा। तो सबसे पहले आपको देखना है कि आपका डीसी टू डीसी बनता है या नहीं बनता है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको आपका बैटरी लाइन देखनी पड़ेगी कि आपका बैटरी लाइन बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, यहाँ कोई शॉर्टिंग नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे किसी भी प्रकार की लाइन ओपन नहीं होनी चाहिए। इसके बाद ये सप्लाई जब आपके इस P M I eight nine five two के अंदर इनपुट होता है, तो इनपुट होने के बाद हमें ना तो कोई ऑन ऑफ बटन दबाने की जरूरत पड़ती और ना ही यू एस बी लगाने की जरूरत पड़ती। ये बाय डिफॉल्ट लाइन बनता है। बाय डिफॉल्ट का मतलब होता है बैटरी इंसर्ट करते हैं, ये लाइन आपका बनना चालू हो जाता है। जिस वजह से आप ये सोचते होंगे कि मोबाइल अगर स्विच ऑफ है, पानी में भी चला गया तो कुछ नहीं होगा। तो जी ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। आपकी मोबाइल अगर स्विच ऑफ भी है और अगर वो पानी में जाता है तो शॉर्ट सर्किट उसमें आने ही आने हैं, बिल्कुल आने हैं। डिस्प्ले लाइन जल जाएगी, लाइट सेक्शन जल जाएगी, ग्राफिक्स लाइन जल जाएगी, क्योंकि ऑनलाइन वी पी एच लाइन आपका बनता रहता है। तो आगे आप जब बैटरी लगाते हैं तो D C to D C P M I eight nine five two में इनपुट होता है और इसके स्थान पे डिफरेंट डिफरेंस भी आई सी लगी रहती है, जैसा कि बी क्यू है, P M eight nine five three है, P M six six zero है। ठीक है, तो काफी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट इसमें डीसी टू डीसी में लगाया जाता है। लेकिन कोई भी आईसी लगे तो उसका एक नॉर्मल नाम होता है, जैसे कि बोलचाल में डीसी टू डीसी ही हम लोग कहते हैं। लेकिन जब हम उसको उसका स्पेसिफिक डेटा हमें देखना होता है, यानी कि उसका पूरा का पूरा इनपुट्स आउटपुट्स, कितने पिन कहां से आउटपुट हो रहे हैं, तो फिर हमें उसकी स्कीमेटिक्स पे जाने की जरूरत पड़ती है।
तो मैं अब इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को हर एक सेक्शन को हर दिन एक एक वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको हमारा हर एक्सप्लेनिंग वीडियो मिस ना हो। तो ये डीसी टू डीसी जब वीबैट लाइन हमारा इनपुट लेता है तो ये हमारा बनाता है वीपीएच पावर। आप यहाँ देख पा रहे होंगे वीपीएच पावर, ये जो है सप्लाई फ्रॉम पावर, ये वोल्टेज किसने बनाया? डीसी टू डीसी ने, यानी P M I eight nine five two ने। और ये सप्लाई बनने के बाद क्या बना हमारा वीपीएच पावर। और जब ये वीपीएच पावर बनता है तो यही वीपीएच पावर के द्वारा सप्लाई हमारे पीएम को मिलता है। किस आईसी को मिलता है? मेन पावर आईसी को, जिसको हम लोग कहते हैं पावर मैनेजमेंट। ठीक है, तो चलिए मैं आपको पावर मैनेजमेंट का ब्लॉक दिखाता हूं। ये जो अभी आप ब्लॉक देख रहे हैं ये ब्लॉक है हमारा डीसी टू डीसी का। तो अभी हम आ चुके हैं अपने P M eight nine five three के पास। P M eight nine five three जो आप देख रहे हैं, आखिर ये हमारा पावर आईसी मल्टीपर्पज काम करता है। मल्टीपर्पज का बात करें तो इसमें मल्टी फंक्शन है। अगर आप इसकी डेटा पढ़ने जाएंगे तो इसकी डेटा में इतने सारे कम्युनिकेशंस, प्रोटोकॉल, कनेक्टिविटी, काफी सारी सेक्शंस इसके अंदर, एनपीपी, वीरेग, बक, कॉडेक, यानी कि काफी सारी चीजें इसके अंदर बंद है। तो अभी तो हम सभी चीजों को फोकस करेंगे तो वीडियो मिक्स हो जाएगी, तो हम प्रॉपर बात करते हैं Buck लाइन की। तो Buck लाइन बनने के लिए सबसे पहला जरूरत पड़ता है वीपीएच। आप यहां देख पा रहे होंगे, यहां देखिए, ठीक है, मेरे ख्याल से आपको क्लियर दिख रही होगी। ठीक है, ये वीपीएच अगर यहां आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं है, मैं यहां से आपको गाइड कर देता हूं। तो ये वीपीएच लाइन जब आपके पावर में इनपुट होता है तो इनपुट होने के लिए Buck लाइन जो होता है ये डिफॉल्ट लाइन नहीं होता है। डिफॉल्ट का मतलब ये नहीं कि आप बैटरी लगा दिए तो Buck बनने लगेगा, सिर्फ हमारा वीपीएच बनेगा। Buck को बनने के लिए पावर आईसी को एक्टिवेट करना पड़ता है, और पावर आईसी को एक्टिवेट करने का दो तरीका है। एक तो पहला तरीका, आप या तो ऑन ऑफ बटन प्रेस करो तो आपकी पावर आईसी एक्टिवेट होगी। दूसरा, या आप यूएसबी इंसर्ट करो, उसके बाद आपकी पावर आईसी एक्टिवेट होगी। जब हम लोग फोन को डायग्नोस करते हैं तो यूएसबी इंसर्ट कर देते हैं और यूएसबी इंसर्ट करने के बाद फिर हम लोग बाकी सप्लाई को चेक करते हैं। तो ये जो आप नीचे का पार्ट देख रहे हैं यहां से यहां तक, ये टोटली पार्ट यहां से यहां तक जो आप देख पा रहे होंगे, ये टोटल पार्ट हमारा Buck एंड वीरेग है। ये जो पार्ट है हमारा Buck एंड वीरेग है। ठीक है, अब ये Buck लाइन जो हम बार बार कह रहे हैं ये है क्या? तो देखिए, Buck लाइन का मतलब ये होता है कि इस लाइन को वर्क करने के लिए तीन पॉइंट सात वोल्ट इनपुट होता है और ये उस तीन पॉइंट सात वोल्ट को छोटे छोटे वोल्टेज में डिवाइड करता है। छोटे छोटे वोल्टेज की अगर हम बात करें तो point eight six, point nine zero, one point two, one point zero, two point two, तो ये सारे छोटे छोटे वोल्टेज में जो ये लाइन तब्दील होती है, जो छोटे छोटे वोल्टेजेस बनते हैं, इस वोल्टेज में करंट की मात्रा ज्यादा रहती है। अब आपके मन में आएगा सर ये करंट क्या होता है, तो भाई साहब करंट एंड वोल्टेज अगर आपने नहीं देखा है तो उसके लिए मैं एक अलग स्पेशल वीडियो आपको बना के दूंगा कि करंट एंड वोल्टेज होता क्या है, ठीक है। क्योंकि हमारे मोबाइल फोन को चलने के लिए वोल्टेज ही काफी नहीं है, करंट की भी जरूरत पड़ती है। तो ये लाइन बक में क्या होता है, वोल्टेज की लेवल कम रहती है, करंट का लेवल ज्यादा होता है। जैसे हमारे प्रोसेसर को काम करने के लिए पॉइंट एटी सिक्स वोल्ट की जरूरत है, समझ लीजिए पॉइंट एटी सिक्स एक वोल्ट से कम भी, तो वहां एम्पियर दो से पांच के बीच में होगा और ये एम्पियर घटती बढ़ती रहती है। कैसे? तो आपके फोन के प्रोसेसर के यूज के अनुसार अगर आप हैवी गेम प्ले करोगे तो उस वक्त आपकी प्रोसेसर की एम्पियर पांच तक चली जाएगी और अगर आप स्लीप मोड में डाल दोगे तो वो एम्पियर एक एम्पियर तक चली जाएगी। तो यही काम होता है आपके bucksection का कि आपके सी पी यू के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो क्या करेगा, करंट की फ्लो को कम करेगा, ज्यादा करेगा, कम करेगा, ज्यादा करेगा। इसी चीज को bucksection कहते हैं। और ये जो bucksection होता है हमारे सी पी यू को ऑन होने के लिए बहुत ही नीड सप्लाई होता है। अगर ये सप्लाई हम नहीं दें तो हमारा सी पी यू ऑन ही नहीं होगा, हमारा सी पी यू क्या होगा, बूटिंग ही नहीं करेगा। और जब सी पी यू बूटिंग नहीं करेगा तो हमारे फोन ऑन चालू नहीं होंगे। बाकी का जो हमारा पी एस होल्ड सप्लाई होता है, M S M reset out होता है, ये सब सारी चीजें नहीं बनेगी, नहीं बनेगी तो फोन ऑन नहीं होगा। अब रही बात की इस bucksection को बोर्ड पे कैसे पहचानते हैं, ठीक है। तो एवरीवन अब आगे हम आगे मदरबोर्ड के पास। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, मैं आपको बोर्नियो के माध्यम से दिखा रहा हूं, ठीक है। तो ये आप जो देख रहे होंगे, ये जो कॉइल्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये सारे कॉइल आपकी बक लाइन है। बिल्कुल सिंपल सा पहचानना है। तो आपके मन में एक सवाल और आएगा, सर इस तरह से कॉइल जिस भी आई सी में लगी होगी क्या वो बक होगा? तो जी नहीं, इस तरह से अगर किसी भी आई सी में कॉइल लगी हुई है तो कोई जरूरी नहीं है कि वो बक ही होगा। वो हो सकता है आजकल जो लेटेस्ट पी एम आई है उसके आसपास भी चार पांच कॉइल लगी रहती है, तो क्या आप उसको बक बोलोगे? तो जी नहीं, बक सप्लाई एक स्पेशल सप्लाई होता है जो कि स्पेशल फॉर प्रोसेसर के लिए बनाई जाती है। और साथ ही साथ इसी बक सप्लाई को बनने के बाद खुद पी एम आई सी अपने में इनपुट कराती है, आउटपुट भी करवाती है, प्रोसेसर को भी देती है और साथ ही साथ खुद में भी लेता है। आप बोलोगे कि सर ये खुद लेकर के क्या करता है? तो ये वीरेक सप्लाई को भी बनाता है। वीरेक तो आप समझते होंगे, जैसे वीरेक, वी डी डी, वी सी सी, इन सप्लाई को बनाने के लिए इन बक वोल्टेज की भी जरूरत पड़ती है। यानी कि ये सप्लाई बनाने के बाद फिर इन सप्लाई को इसके अंदर इनपुट करवा करके आपका जो है वीरेक सप्लाई को बनाया जाता है, जिससे जिस सप्लाई का इस्तेमाल आपके फोन में पूरी सेक्शन का, जैसे one point eight, two point eight, two point two, three point three, ये सारे सप्लाई को बनाने के लिए जब तक बक नहीं बनेगी तब तक वीरेक नहीं बनेगी।
ठीक है, तो मेरे ख्याल से इस वीडियो के माध्यम से आप इस बक लाइन के बारे में कुछ ना कुछ तो समझ में आया होगा आपको कि ये बक लाइन किस तरह से काम करता है। अब रही बात इस बक लाइन की ट्रेसिंग एंड डायग्नोसिस के लिए, तो एक लाइन इसमें भी मैं आपको बता देता हूं कि इस लाइन को आप मल्टीमीटर की डायोड वैल्यू से चेक कर सकते हैं। और कभी कभी किसी स्पेसिफिक कॉइल का डायोड वैल्यू क्या होता है, काफी लो आप मिल, मिलता है देखने को। लो का मतलब बात करें तो लगेगा कि वहां बीप आ रहा है, शॉर्टिंग है, तो जी उसको पे घबराना आपको नहीं है। अगर ऐसा कोई होता है तो आप रिवर्स एंड फॉरवर्ड मोड में भी चेक कीजिए अपने इस लाइन को। अब आप सोचोगे सर ये रिवर्स एंड फॉरवर्ड क्या होता है, तो ये सब सारी बेसिक चीजें हैं। अगर नहीं पता है तो आप इसका भी कमेंट सेक्शन में हमें लिख करके दीजिए कि सर रिवर्स एंड फॉरवर्ड भी हमें नहीं पता है कि कैसे काम करता है, मैं उसके लिए भी आपको एक स्पेशल वीडियो बना करके दूंगा। ठीक है, तो एवरीवन आज के लिए हम बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर हम एक नई सेक्शन लेकर के आएंगे आपके लिए। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि ये हेल्पफुल वीडियो है, ताकि मुझे भी मोटिवेशनल मिले, मोटिवेट हो सकूं कि मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो बना करके लाऊं। Thank you everyone, take care and have a nice day.